ओम शांति।
सब कार्य Baba कर रहे हैं, बस इंतजार है तो बच्चों की कि बच्चे उस लेवल तक सोच सके, कि बुद्धि का उतना विकास हो सके, उस लेवल तक सोचे। बाकी कार्य तो Baba नहीं करना होता है ना, आपने या हमने थोड़ा कार्य करना है। आपको तो पता भी नहीं कहाँ पे क्या हो रहा है, Baba को तो सब पता है। पर आपका निश्चय Baba पर, और आप निश्चय बुद्धि बनकर कर्म करना शुरू करें। क्या क्यों करना बंद करें, कर्म करना शुरू करें, बाकी सब कार्य Baba करा लेते हैं। आपने संकल्प रचा कि Baba ऐसा, तो Baba सहयोग देने के लिए पहले खड़ा हो जाता है। जितनी भी आत्माएं होती है साथ में, वो सहयोगी बन जाती है, वो पार लगा देती हैं। उनको लगता है हमने किया, हमको लगता है हमने किया, और कराने वाला कौन? वो Baba. तो ये सब अनुभव करने की बात इसीलिए होती है क्योंकि इस नजर से देखना आना चाहिए। अनुभव क्या है? कोई आम देखेगा तो उसको लगे कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन अनुभव क्या बनता है? जब उस निश्चय की आंख से देखते हैं तब अनुभव बनता है। ऐसे तो हर बात साधारण ही नजर आएगी, पर जब निश्चय की आंख खुलती है ना, तब वो अनुभव बन जाता है। जितने भी निश्चय किए हैं सभी ने कि हाँ इस पॉइंट में निश्चय, उस पॉइंट पर निश्चय, तभी तो अनुभव हुआ ना वहां से, कि उसी दृश्य से आपको अनुभव हुआ, क्योंकि आपको निश्चय हुआ पूरा कि कराने वाला कैसे करा रहा है। आपने संकल्प किया कि Baba मैं हर सीन में साथ साथ रहूं, संग संग रहूं। अगर आपने ऐसा भी संकल्प कर लिया ना, तो भी मदद कौन देता? Baba. ये नहीं कि Baba क्या होगा, फिर उसके बाद क्या होगा, वो क्या होगा, ये क्या होगा, देख लेगा ना Baba. आप तो संकल्प तो रचो, पर देखा है संकल्प रचने में ही पहले काटा काटी भी हो जाती है, इधर से कटेंगे उधर से कटेंगे, और किसी ने अगर बाई चांस रोक दिया तो रुक जाएंगे। तो संकल्प को कमजोर करने वाले बहुत सारे सीन आते हैं, लेकिन उसमें कहीं कमजोर हो जाते हैं। और किसी ने एक ही संकल्प किया होता है और उसे बार बार दोहराना भी नहीं पड़ता अपने संकल्प को, क्योंकि उसको निश्चय है, और उस निश्चय के आधार पर उसे यह भी कहना नहीं पड़ता मुझे निश्चय है, ना ही बाप को सुनाना पड़ता है कि Baba मैं तो आपकी हर श्रीमत का पालन करती हूँ, मैं तो, मेरे को फिर ये क्यों नहीं प्राप्ति हो रही। तो ये कैसा निश्चय है? यहाँ भी डामाडोल है। हमें तो करना आना चाहिए, पालन करते हैं या नहीं करते ये तो बाप देखेगा ना।